Hello everyone, welcome to my YouTube channel EduAdda. This is Anand Kumar. Dear student, today I am going to talk about my mother. My mother lesson first, which is taken from class 6th, first lesson my mother, मेरी माँ। बच्चों आज हम क्लास सिक्स के क्लास छः के पहले लेसन my mother क्या my mother के जो कविता है, जो पोएम है, उसकी आज हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं पूरे वीडियो में। My mother, मेरी माँ। चलिए सबसे पहले इसका वार्मर देखते हैं। वार्मर में क्या कहता है, when ever in trouble और पेन। बच्चों पेन का मतलब होता है दर्द, दुख, तकलीफ, दर्द तकलीफ होता है। तो क्या होता है, when whenever in trouble trouble और पेन, कहता है when ever मतलब जब, जब भी हम कोई परेशानी में होते हैं, कोई दुख में होते हैं, कोई तकलीफ में होते हैं, the word जो शब्द है, the word जो शब्द है माँ, माँ जो शब्द है वो कम्स नेचुरली टू अस। तो हम माँ शब्द ही नेचुरली हमारे प्राकृतिक रूप से हमारे मुंह से माँ ही क्यों निकलती है? जब हमें कोई दर्द में होता है, कड़ाह में होता है, या कोई चोट लगती है, गिरते हैं, तो नेचुरली हमारे मन में या मेरे मुंह से माँ ही क्यों निकलती है? बहुत सारे वर्ड है इस दुनिया में, तो सिर्फ माँ ही क्यों निकलते हैं, ये बताना चाहते हैं। Can you explain why it is so, can you explain why it is so, क्या, क्या आप बता सकते हैं, क्या इसे व्याख्या कर सकते हैं कि ऐसा क्यों होता है कि जब भी हमें चोट लगता है तो दुनिया में बहुत सारे माँ हैं, बहुत सारे मतलब सॉरी वर्ड है, तो सिर्फ माँ ही हमारे मुंह से क्यों निकलता है? पापा है, दादा है, दादी है, नाना है, नानी है, ये शब्द ना निकल के माँ ही निकलती है, ऐसा क्यों? इसी के बारे में इस कविता में आपको बताया गया है। देखिए क्या कहते हैं, now read and enjoy this poem. Poem मतलब होता है कविता, रीड मतलब पढ़ना, एंजॉय मतलब आनंद लेना। कहते हैं अब पढ़िए और आनंद लीजिए इस कविता का। इसका पहला स्टेंजा है बच्चों, इसका फोर स्टेंजा दिया हुआ है इस कविता का, <clears throat> जिसमें पहला स्टेंजा है उसको पढ़ेंगे गौर से। क्या कहता है देखिए, कहता है who set, पहला स्टेंजा में कहता है आपको who sat and watched my infant head. बच्चों हेड का मतलब आपको पता है कि सर होता है, इन्फेंट मतलब होता है शिशु, इन्फेंट मतलब शिशु या बालक, वॉच्ड मतलब देखभाल करना या निहारना, my head मतलब मेरे सर को, who set, who set मतलब कौन, वो कौन। देखिए इसको दूसरा लाइन देखिए, पहला लाइन में क्या कहता है, Who sat and watched my infant head when sleeping on my cradle bed and tears of sweet affection, affection said my mother. इसको देखिए बच्चों हम अच्छे, अच्छे से बताते रहे हैं कि who sat, कौन मेरे पास बैठती है, and watched my infant head, और कौन उस शिशु के बच्चे को, बालक के सर को निहारती है, मुखड़े को देखती रहती है, कौन देखती रहती है, When sleeping on my cradle bed, बच्चों क्रेडल बेड जो देख रहे हैं ना, क्रेडल बेड, क्रेडल बेड का मतलब होता है, क्रेडल बेड का मतलब होता है पालना। क्या होता है क्रेडल बेड का मतलब? पालना। जो पालने में बच्चे देख रहे हैं यहाँ पर, ये है पालना, ये पालने में बच्चे झूल रहे हैं, इसी को कहते हैं क्रेडल बेड, पालना। तो कह रहा है who sat and watched my infant head, मतलब कौन मेरे बगल में बैठती है और मेरे मतलब शिशु कह रही है कि मेरे मतलब शिशु के सर को, शिशु के माथे को कौन निहारती रहती है। When, when sleeping on my cradle bed, जब मैं अपने ये क्रेडल बेड पे, जब मैं अपने क्रेडल बेड पे सोया रहता हूँ तो मेरे सर को कौन निहारती है, ये शिशु कह रहा है। And tears sweet affection shed, shed का मतलब होता है बहाना, अफेक्शन का मतलब होता है बच्चों प्रेम या अनुराग, और टीयर्स मतलब आंसू बहाते हैं किस चीज़ में, मतलब मीठे रूप से आंसू बहाते हैं। अफेक्शन शेड मतलब अनुराग और प्रेम में जो मेरे लिए आंसू बहाते हैं, कौन बहाते हैं, कहता my mother, मेरी माँ। मेरी माँ मेरे बगल में बैठती है, मेरे सर को निहारती है, और जब मैं पालने में सोया रहता हूँ तो मेरे सर को निहारती है और खुशी से अपने आंसू को बहाती है प्रेम में, मेरे प्यार में। दूसरा स्टेंजा देखिए, दूसरा स्टेंजा कह रहा है when pain and sickness made, sickness made me cry. When pain, जब, जब मैं दर्द और सिकनेस मतलब बीमारी, मेड मी क्राई, जब से, जब बीमार, पेन मतलब होता है दर्द, सिकनेस मतलब बीमारी, क्राई मतलब रुलाना, मतलब जब कहता है कि जब मैं पेन और दर्द में, बीमारी में, जो बीमारी जो मुझे रुलाती है, who gazed upon my heavy eye, बच्चों यहाँ हेवी आई का मतलब समझेंगे, हाँ, भरी आंसू से भरी आंखें, आंसू से भरी आंखें। तब कहती है कि when pain and sickness made me cry, जब मुझे बीमारियों और दर्दों तकलीफों से मैं रोता रहता हूँ, तो हु गेज्ड, गेज्ड मतलब होता है निहारना या टकटकी लगाकर देखना, तो कौन मुझे टकटकी लगाकर देखती रहती है, अपॉन माई हेवी आई, मेरी भर, मेरी आंसुओं से भरी आंखों से कौन मुझे देखती रहती है टकटकी लगाकर। And wept for fear that I should die, should die मतलब कहीं, कहीं मैं मर न जाऊं, फियर मतलब डर, एंड वेप्ट और वो आंसू बहाती रहती है, फॉर फियर इस डर से, दैट की शुड आई शुड डाई, कहीं मैं मर न जाऊं इस डर से वो आंसू बहाती रहती है। कौन, तो क्या कहते हैं, मेरी माँ, my mother, मेरी माँ, my mother wept for tears that I should so For me my mother wept very heavy eye, मेरी, मेरी माँ मेरे लिए रोती है कि मैं कहीं मैं, मैं मर ना जाऊँ। तीसरा स्टेंजा देखिए बच्चों, who ran to help me when I fail. बच्चों फेल का मतलब होता है गिरना, हेल्प मतलब मदद, व्हेन मतलब जब। कहता है who, who ran to help me, मेरी मदद के लिए कौन आती है। व्हेन आई फेल, जब मैं गिरता हूँ तो मेरी मदद के लिए कौन आती है। And would some pretty story tell, और जब मैं गिरता हूँ मुझे चोट लगता है तो प्रीटी स्टोरी, सुंदर सुंदर कहानियाँ कौन सुनाती है हमको भुलाने के लिए, बहलाने के लिए, फुसलाने के लिए कि चोट का तकलीफ हमको न सहन हो। और kiss the place to make it well, kiss the place मतलब उस जगह पर, मेक it well मतलब ठीक हो जाने के लिए, और उस जगह पर जिस जगह पर मुझे चोट लगा रहता है उस जगह पर चुंबन करती है, किस करती है, place to make it well कि अच्छा महसूस हो हमें, हमें चोट महसूस ना हो, इसलिए बोलती है कि अब ठीक हो जाएगा किस करके। तो कौन मुझे चुंबन करती है जिस जगह पर चोट लगा रहता है, तो कहता है माय मदर, मेरी माँ। लास्ट स्टेंजा है बच्चों, कहता है and can I ever cease to be, cease मतलब होता है रोकना, ईवर मतलब हो गया, सीज मतलब रोकना, ईवर मतलब बंद, और कैन आई, कैन आई मतलब क्या कहता है, and can I ever cease to be, क्या मैं कभी इसके लिए, कभी ऐसी माँ के लिए मैं कभी कुछ करना बंद कर सकता हूँ, रोक सकता हूँ। Affectionate and kind to thee, thee मतलब बच्चों आप यहाँ समझेंगे, थी का मतलब समझेंगे यू, थी का मतलब यू। तो कहता है affectionate and kind to thee, इस प्रकार की दयालुता के लिए, इस प्रकार की ममता के लिए मैं उससे कैसे, स्नेह भरी ममता के लिए, उसके स्नेह भरी ममता के लिए मैं उसे कैसे बंद कर सकता हूँ, कैसे भूल सकता हूँ। Who was so very kind to me, जो मेरे लिए इतनी दयालु थी, इतनी दयालु भरी आंखों से हमको पाली पोसी, उसको मैं कैसे भूल सकता हूँ। वो कौन, हु वाज वेरी, जो मेरे लिए मतलब वेरी काइंड टू मी, जो मेरे लिए बहुत निर्द मतलब दयावान थी, दया की दृष्टि दिखा थी, उसको कैसे भूल सकता हूँ। माय मदर, मेरी माँ। बच्चों दो स्टेंजा और है, सॉरी हम बोल दिए थे कि लास्ट है, दो स्टेंजा और है इसमें, ये सेकेंड लास्ट है, सेकेंड लास्ट है ये। आह no the thought I can not bear, क्या कहता है, ओह No the thought I can not bear. बच्चों बियर मतलब यहाँ हो गया सहना। कहता ओह नहीं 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 नहीं, द थॉट ऐसा मैं सोच भी नहीं सकता हूँ, आई कैन नॉट बियर मैं ऐसा सोच सहन भी नहीं कर सकता हूँ। And if God please my life to spare, बच्चों स्पेयर का मतलब होता है बचना या बचा, बचाना। अगर मैं, अगर एंड इफ और अगर God please my life to spare, अगर भगवान मेरे उम्र को बचाए रखे, मेरे ज़िंदगी को बचाए रखे, I hope I shall reward thy care. Thy का मतलब बच्चों यहाँ यूज समझेंगे, थाई केयर मैं उसकी देखभाल करूँगा। अगर मुझे भगवान बचाए रखे, ज़िंदगी दे, तो मैं अपनी माँ की देखभाल करूँगा। जैसे मेरी माँ मुझे देखभाल की है, मेरी सेवा की है सर्दियों में गर्मियों में गिरने पर, वैसी तरह मैं माँ का सेवा करूँगा। माय मदर किसकी? मेरी माँ। लास्ट स्टेंजा है बच्चों, ये देख लीजिए बस गौर से। व्हेन थाउ आर्ट ओल्ड, बच्चों आर्ट का मतलब यहाँ पर आप आर समझेंगे, थाउ का मतलब समझेंगे you. When you are told old, जब तुम बूढ़ी हो जाओगी, फीबल एंड एंग्री, जब तुम कमजोर हो जा, फी, sorry, feeble, feeble and grey, जब तुम बूढ़ कमजोर हो जाओगी, ग्रे मतलब तुम्हारे बाल सफ़ेद हो जाएंगे, घने घने बाल, तब माय हेल्दी आर्म, तब मेरे जो स्वस्थ बाँ है, मेरे बाजू है, शैल बी थाई स्टे, तुम्हारे कंध, तुम्हारे कंधे को सहारा देगी, तुम्हारे शरीर को सहारा देगी। जो मेरे स्वस्थ बाँ है जिसे तुमने पाल पोस कर बड़ा किया है, वो बाँ तुम्हें सहारा देगी। एंड I will सूथ, बच्चों सूद का मतलब होता है किसी, किसी की थाई पेन्स अवे, थाई मतलब यू, आई विल सूद, मैं भरसक प्रयास करूंगा कि मैं तुम्हारी जो तकलीफ होगी, तुम्हारी जो दु-, दु-, दर्द होगी उसको दूर करने का भरसक प्रयास करूंगी, करे, करूंगा। परेशानी को, परेशानी को दूर करने का भरसक मैं प्रयास करूंगा। किसकी? माय मदर, मेरी माँ की। बच्चों ये माँ के प्रति प्रेम और स्नेह से भरा कविता था। देखिए ये बच्चा माँ के पास कैसे रहता है। Thank you. जय।